DSP हुआ, अधिकारी बन गई, बहुत बड़ी बहुत बड़ी अधिकारी बन गई। सब लोग घर आने लगे, रात में स्टार्ट हो गया आना, बेटा बेटा के गले लगा रहे और खूब पुचकार रहे मुझे, बड़ा स्नेह कर रहे। मैंने कहा भाई पहले तो कभी नहीं मैंने देखा। आपके दादा बाबा चाची चाचा इतने पैदा हो जाते हैं गाँव में। यूट्यूब बहुत बड़ा अच्छा एक प्लेटफॉर्म है जहाँ से आपको हर चीज़ की जानकारी मिल सकती है।
हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है विभांशु, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों अभी हमारे साथ uppsc 2022 में सिलेक्टेड kunjlata मैम है। मैम का सिलेक्शन DSP की पोस्ट पर 55वीं रैंक के साथ हुआ है। तो आज के इस वीडियो में मैम से बात करेंगे, इनकी जर्नी के बारे में जानेंगे, साथ साथ ये जो है अपने गांव से रहकर तैयारी करती थी और आ, Hindi Medium मैम का बैकग्राउंड रहा है तैयारी का। तो सब कुछ आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। बस आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा एंड चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे वीडियो की रेगुलर अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिलते रहे। मैम हमारे व्यूअर्स जो वीडियो देख रहे हैं हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
Ma'am पहला क्वेश्चन हमारा यही रहेगा कि आपका बचपन से लेकर अभी तक का एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या रहा?
आ, मेरा अगर स्कूली पढ़ाई की बात करूँ तो मैं गांव में ही है, मेरे में आठ तक प्राइमरी स्कूल है और जूनियर हाई स्कूल के नाम से जाना जाता है। तो आठ तक की पढ़ाई मैंने गांव में रह के की है। उसके बाद मैंने अपनी नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक की पढ़ाई अलीगढ़ में चंदीलाल गर्ल्स इंटर कॉलेज, सरकारी कॉलेज है, उससे की है। उसके बाद मैंने बीएससी और एमएससी डीएस डिग्री कॉलेज से, जो कि आगरा यूनिवर्सिटी से अटैच्ड है, वहाँ से की है।
तो पीसीएस की जर्नी में आपका कब से आना हो, क्योंकि आप तो बीएससी की फील्ड में थी, अगर बीएससी होता तो मान सकते थे कि कहीं ना कहीं जुड़ाव होता है एक सिविल के रूप में, लेकिन आप बीएससी से फिर इधर कब आना हुआ आपका?
ये मेरा 2017 में इस क्षेत्र में आना हुआ और 2017 में मैंने पहली बार सोचा था कि इस तैयारी को करेंगे।
अच्छा, कोई खास रीजन था, मतलब घर वाले बोले या फिर कहीं दोस्त लोग या कैसे मोटिवेशन?
नहीं, ये घर वालों से नहीं, ऐसे मुझे बाहर से ही दो हज़ार सत्रह में ही मेरे कॉलेज में जब एमएससी कर रही थी प्रीवियस, तो उससे मैं जो है एक सेमिनार का आयोजन किया गया था, तो जिसमें अधिकारियों को बुलाया गया था, तो जिसमें डॉक्टर पंकज कुमार वर्मा सर थे, जो कि तत्कालिक एसडीएम थे कोल तहसील में, तो चीफ गेस्ट बन के गए थे। तो वहाँ मुझे इस तैयारी के बारे में पता पड़ा। उन्होंने बताया कि हम लोग निःशुल्क कोचिंग चलाते हैं, यहाँ पे जो वंचित बच्चे होते हैं, गरीब बच्चे होते हैं, उनके लिए निःशुल्क कोचिंग चलाई जाती है सिविल सर्विस के लिए। तो वहाँ मैं सर से जुड़ी कोचिंग से, और वहाँ से मैंने अपनी तैयारी को बारे में सोचा।
तो मैम इस कोचिंग के बारे में थोड़ा जानना चाहेंगे कि मतलब किस तरीके से कार्य करती है, एडमिशन लेने का क्या प्रोसेस वगैरह होता है, फॉर्म वगैरह कब आता है?
हाँ, ये कोचिंग अलीगढ़ में ही आ, माले पुस्तकालय जगह है, वहाँ संचालित होती है और ये निःशुल्क कोचिंग है। और इसमें जून में फॉर्म निकलते हैं, इसके ये टेस्ट होते हैं दो, इसमें एक जीएस का होता है और एक आपका एसए का होता है। तो वहाँ पे फिर एक कट ऑफ लगा निकाली जाती है, उसके दौरान आपके कट ऑफ क्वालिफाई करती हैं, then आपका उसमें एडमिशन होता है। तो ये निःशुल्क है, कोई इसमें फ़ीस नहीं है।
अच्छा, कि, कितना लोग का मतलब सिलेक्शन होता होगा कोचिंग के लिए?
हाँ, जैसे कि मैं प्रीलिम्स की बात करूँ तो हमारे यहाँ पे कल फिफ्टी प्लस बच्चे थे वहाँ पे, लेकिन मेंस में उन्नीस बच्चे थे क्वालिफाई जिसमें किए थे, और फाइनल इसमें छः लोग निकल के आए थे, ऐसा रहा था इस बार। लेकिन इससे पहले देखा जाए तो दस से बारह लोग रहते थे हर बार।
तो मैम कितने आपने अभी तक एग्जाम्स दिए हैं इसके पीसीएस के लिए?
पीसीएस के लिए मैंने केवल यूपी के लिए पाँच अटैम्प्ट दिए हैं और साथ ही मैंने 2021 में राजस्थान पीसीएस दिया था, वो मैंने क्वालिफाई किया था, लेकिन मेंस देने नहीं गई थी क्योंकि दोनों हमारे पेपर थे, यूपी पीसीएस का मेंस और उसका दोनों दो दिन का अंतर था, तो वो नहीं देने गई थी मैं। और मैंने एसीएफ का भी मेंस दिया था 2021 के लिए और मैं क्वालिफाई भी किया था एसीएफ का, लेकिन उसमें कुछ चेंज हो गया था तीन दिन बाद, तो उसमें से मुझे निकाल दिया गया था। अभी दो हज़ार की सात दिसंबर की बात है, तो मैंने पाँच अटैम्प्ट दिए थे यूपी पीसीएस में।
तो इंटरव्यू वगैरह कितना आपका हुआ अभी तक?
इंटरव्यू मेरा पहला इंटरव्यू था और इसमें मेरा फाइनल सिलेक्शन हो गया है।
फाइनल सिलेक्शन तो मैम आपने प्री के लिए खास क्या रणनीति अपनाई थी उसके बारे में हम जानना चाहेंगे, क्योंकि बहुत सारे छात्र जो घर से तैयारी अपने कर रहे हैं तो उनके लिए आप मतलब बताइएगा किस हिसाब से आपने तैयारी।
प्री के लिए ये है कि पहले आपको सिलेबस को देखें, उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और साथ ही जो बुक्स हैं इसकी, जो सभी लोग बताते हैं ज़्यादातर, जैसे इसमें कुछ एनसीईआरटी का रोल होता है, जैसे मेरा बैकग्राउंड जीरो था इसमें, मुझे कुछ नहीं पता था, तो बेसिक के लिए मैंने एनसीईआरटी को पढ़ा था। और साथ ही जो भी स्टैंडर्ड बुक हैं, जैसे लक्ष्मीकांत पॉलिटी के लिए है, कुछ लोग स्पेक्ट्रम पढ़ते हैं हिस्ट्री के लिए, मैंने एस के पांडे को फॉलो किया था। और और साथ ही आप घटना चक्र है, घटना चक्र जितने भी आते हैं उनको बड़े अच्छे से कीजिए, क्योंकि बड़ा रोल रहता है इसमें प्रीलिम्स में। आप अगर देखेंगे सत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट मिल ही जाते हैं प्रीलिम्स में, और कट ऑफ जाती है आपकी मैक्सिमम नाइन्टी से नाइन्टी फाइव के बीच में। तो प्रीलिम्स के लिए मैंने ये देखा था, साथ ही मैंने टेस्ट सीरीज खूब लगाई थी उसके लिए।
अच्छा, टेस्ट सीरीज का कितना बड़ा इंपॉर्टेंस रहता है आपकी प्री के एग्जाम में और कितना दिन पहले इसको लगाना शुरू कर देना चाहिए?
जैसे आपका एग्ज़ाम है, अब मैं मई में मेरा एग्ज़ाम है मान लो, तो मुझे लगता है कि तीन से चार महीने, चार महीने पहले आप टेस्ट सीरीज लगाओ, उससे पहले आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लो अच्छे से। तीन से चार महीने पहले आप टेस्ट सीरीज लगाते हैं तो आप हफ्ते में तीन भी लगाएंगे तो कम से कम आप तीस से पैंतीस टेस्ट सीरीज लगा देंगे, और हो सकता है कोई बच्चा पचास भी लगाता है, जितनी आप लगा सकें। इससे क्या होता है कि हमें अपनी जो तैयारी उसके बारे में पता पड़ता है, हम कहाँ तक पहुँचे और हमारा क्या स्टैंडर्ड है।
अच्छा, जैसे टेस्ट सीरीज वगैरह लगा रहे हैं तो कुछ खास चीज़ों का ध्यान भी रखना पड़ता है जब तैयारी मतलब उसकी टेस्ट सीरीज।
बिल्कुल, जैसे कि हम कुछ बहुत सिली मिस्टेक करते हैं उसमें, इसे गोला भरने में मिस्टेक करते हैं, तो आप जब उसको बबल्स को भर रहे हैं तो उसमें ये रहता है कि आ, मेरा ऐसा होता था कि मैंने पहला क्वेश्चन एक अटैम्प्ट राउंड किया, क्योंकि मैं राउंड सिस्टम फॉलो करती थी प्रीलिम्स में, तो पहला राउंड किया तो पहले राउंड में मान लो कि मुझे सत्तर आ रहे हैं, साठ क्वेश्चन आ रहे हैं, तो वो क्वेश्चन होते थे जो कि मेरे बिल्कुल ठीक हैं, उसमें मैं कोई मिस्टेक नहीं करूँगी। अगर साठ भी किए हैं तो मेरे उसमें फिफ्टी एट सही निकले हैं, तो उनको राउंड फिर उनको बबल भरती मैं, उसके बाद सेकंड राउंड करती। सेकंड राउंड में ये होता था, ऐसे क्वेश्चन करूँगी जो मुझे आते हैं लेकिन मैं उस समय भूल रही थी, सेकंड राउंड में वो याद आ जाते हैं क्योंकि हमारे वो माइंड में चले जाते हैं तो हमें याद आते हैं बाद में, वो उसको करती थी। थर्ड राउंड में वो करती थी, मुझे नहीं पता है लेकिन मैं गेस कर सकती हूँ इसका आंसर ये हो सकता है, संभावना है फिफ्टी फिफ्टी वाली, तो इसको मैं तीन राउंड में पेपर करती और उसके साथ साथ में गोले भी भरती। तो इससे क्या रहता है आपकी, जैसे कि होता है ना कभी कभी हम एक साथ दो गोले भर देते हैं तो वो मिस्टेक नहीं होती है।
तो ये मैं उसको फॉलो करती थी।
और मेंस के लिए क्या क्या खास रणनीति आपकी रहती थी, जैसे आंसर राइटिंग वगैरह करने की या फिर बुक्स वगैरह, उसके लिए क्या फॉलो करते थे?
तो बुक्स के लिए अगर मैं मेंस के लिए बताऊँ तो पॉलिटी के लिए तो मैं लक्ष्मीकांत ही पढ़ी थी और साथ ही मैंने कुछ नोट्स लिए थे विजन के लिए थे और कुछ दृष्टि के जो पुराने क्वेश्चन आते हैं ना, वो ये निकालते हैं, कंपाइल निकालते हैं पूरा जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, तो कुछ वहाँ से मैंने हेल्प ली। और घटना चक्र के मैंने इस बार घटना चक्र से भी नोट्स बनाए थे कुछ, जैसे मुझे लग रहा था कि ये मेरा टॉपिक कंप्लीट नहीं है और अलग से कोई टॉपिक है, जैसे दबाव समूह क्या होते हैं, ये पॉलिटी में उसमें आते हैं हमारे जीएस पेपर टू में, या आपके एनजीओ वगैरह होते हैं, तो मैं घटना चक्र से सहायता ली। साथ ही मैंने करंट के लिए भी विजन को मेंस के लिए स्पेशली विजन थ्री सिक्सटी फाइव लिया था इस बार, और साथ ही क्रॉनिकल में कुछ पेपर निकालते हैं लास्ट में वो, तो मैं मैंने उसको भी प्रयोग किया उसका।
तो क्या खास रणनीति कुछ अलग से होती है कि मतलब कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए जब हम मेंस के लिए तैयारी कर रहे हैं?
मेंस के लिए यही है कि पहले तो आपको ना सिलेबस बड़ा अच्छे से पढ़ना चाहिए, क्योंकि आपने अब क्वेश्चन देखा जाए पिछला हम अगर रिकॉर्ड देखें चार से पाँच साल में, तो ये होता है कि आपको ना वो क्वेश्चन जो होते हैं टॉपिक से ही, जो हमारा सिलेबस है वहाँ से कीवर्ड्स निकाल के क्वेश्चन पूछते हैं डायरेक्ट। जैसे कि पूछ लिया कि कृषि के क्षेत्र में तकनीकी का क्या योगदान है, तो उसमें डायरेक्ट कुछ दे रखा कि ई तकनीक क्या है या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का क्या यूज है स्वास्थ्य के क्षेत्र में। तो ये आप अगर कीवर्ड को हम पढ़ते हैं अच्छे से, उसके बाद नोट्स बनाते हैं, तो उसका बड़ा अच्छा रोल रहता है, फिर उससे फ़ायदा भी मिलता है हमारे लिए।
से आप यहाँ घर पे रहती थी तो जो इंटरव्यू का, क्योंकि आपका पहला इंटरव्यू था इस बार, तो इंटरव्यू के लिए कैसे तैयारी रही, मतलब क्या चैलेंजेस रहे इंटरव्यू में?
इंटरव्यू में सबसे बड़ी समस्या ये थी मेरे अंदर स्टेज फियर बहुत ज़्यादा था, तो मुझे बोलने में बहुत दिक्कत होती थी। अब ऐसे मैं सामने कोई मेरे बैठा है, ऐसे सर बैठे मेरे, तो मैं उनको कन्विंस ही नहीं कर पाती थी, ऐसी समस्या थी। लेकिन मैंने पहले उसको जो भी मेन मेन चीज़ होती थी उसको नोट्स बना लिए थे, उसको पहले रिवीजन किया मैंने, और साथ ही मैंने अपने ऑप्शनों को अच्छे से किया। फिर भी उसके बाद ही बहुत सारी समस्याएँ रहीं। जैसे मैं मॉक इंटरव्यू दृष्टि में देने गई तो वहाँ मुझसे क्वेश्चन नहीं बताए गए, और लास्ट में तो ये लगा मैं रोने वाली हूँ बस, इतनी हालत ख़राब थी मैं दृष्टि में जाके। लेकिन सर ने मॉक इंटरव्यू जब लिए थे हमारे कोचिंग में ही, तो सर ने बड़े अच्छे से धीरे धीरे जैसे नॉर्मल क्वेश्चन पूछे मुझसे, फिर थोड़ा उन्होंने लेवल बढ़ाया, तो पाँच छः सर ने इंटरव्यू लिए, तो वहाँ पे फिर चीज़ें ठीक हो गई। तो डर था, लेकिन सर ने समझाया कोई बात नहीं, आप वहाँ जाके बैठना, आराम से आंसर देना, आपका अच्छा होगा। तो समस्या तो थी, बोलने की सबसे बड़ी समस्या थी, कम्युनिकेशन स्किल जो देखा जाए तो।
अच्छा ma'am, as a aspirant life में क्या चैलेंजेस रहे आपके तैयारी के दौरान?
तैयारी के दौरान देखिए सबसे बड़ा तो एक सामाजिक जो समाज का दबाव बहुत बड़ा रहता है आपके ऊपर, क्योंकि जब आपको लंबा समय हो जाता है तो बड़ा लोग ना इतना ताने मारते हैं कि कब सिलेक्शन होगा, कब आपकी क्या किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि गाँव लोग गाँव वालों क्या पता आप किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं। तो एक सामाजिक प्रेशर बहुत बड़ा रहता है। और साथ ही जब हम बार बार प्री देते हैं, प्री नहीं होता, मेंस देते हैं, मेंस भी नहीं होता है। जैसे मेरा चार बार इस दो बार प्री नहीं हुआ, दो बार मेंस नहीं हुआ, तो उस दौरान अपने खुद के लिए भी समस्या हो जाती है कि हम बहुत डिमोटिवेट हो जाते हैं। क्या लगता है यार नहीं हो रहा, छोड़ दो अब, लेकिन फिर लगता है कि हमने क्यों स्टार्ट किया और होगा तो कितना अच्छा होगा, तो उस चीज़ को सोच कर फिर मैं आगे बढ़ती। और साथ ही कुछ देखिए समय का भी रहता है कि मेरा आने जाने का डेली का रहता था, जैसे मैं कभी कभी अलीगढ़ भी रही हूँ, तो कुछ वित्तीय समस्या अब ये मतलब स्टूडेंट लाइफ में रहती ही रहती है, नॉर्मल समस्याएँ हैं।
तो जैसे कि जब रिजल्ट आया और फाइनल रूप से आपका DSP के आ, रूप में सिलेक्शन हुआ तो तो जो लोग ताने मारते थे उन लोगों का क्या क्या रिएक्शन था?
अरे रिएक्शन तो अब मैंने अभी बताया कि ऐसा होता है ना कि जब आपका रिजल्ट आया था ना तो लोग ना, ऐसे गांव में ही बताऊँ मैं, तो उनको ये तो पता नहीं किसमें हुआ क्या हुआ, बस उनको पता पड़ा DSP हुआ, अधिकारी बन गई, बहुत बड़ी, बहुत बड़ी अधिकारी बन गई। सब लोग घर आने लगे, रात में स्टार्ट हो गया आना, और सब फिर तो बेटा बेटा के गले लगा रहे और खूब पुचकार रहे मुझे, बड़ा स्नेह कर रहे। मैंने कहा भाई पहले तो कभी नहीं मैंने देखा। तो कहते हैं लोग ना बदलते हैं, सफलता में आपके साथ इतने लोग होते हैं कि आपको ये भी नहीं पता था ये कौन है मेरे, लेकिन इतने लोग आ जाते हैं सबके, आपकी क्या आपकी आप किसी की बेटी बन जाती हो, कभी आपके दादा बाबा चाची चाचा इतने पैदा हो जाते हैं गांव में, सब जगह ऐसे आ जाते हैं, इतने रिश्तेदार बन जाते हैं कि उनको आपने कभी नहीं देखा, कभी नहीं, वो आपके रिश्तेदार बन जाते हैं। तो चेंज होते हैं लोग, लोगों के शब्द चेंज हो जाते हैं।
अच्छा मैम, बहुत सारी गर्ल्स भी जो है तैयारी करें इस फील्ड में, कहीं ना कहीं कुछ लोग कुछ लोग जो है शहर में जाकर तैयारी करें और बहुत सारी गर्ल्स ऐसी हैं जो कि गांव से तैयारी करी हैं, तो उनके लिए आपका कुछ सजेशन या सुझाव रहेगा कि जैसे कि आपके साथ भी ऐसा हुआ कि बहुत सारे चैलेंजेस रहे हैं, तो उनके लिए आपका क्या मैसेज रहेगा?
तो उसके लिए स्पेशली गर्ल्स के लिए बताऊं तो क्योंकि आपको ना अपनी स्ट्रेटजी बनानी पड़ती है पहले, और टाइम का मैनेजमेंट करना ज़रूरी है, क्योंकि आना जाना रहता है या आपको घर को भी देखना पड़ता है, कभी कभी ऐसे मुझे भी होता था, देखना पड़ता था, लेकिन आप पढ़ाई के लिए समय निकालें, क्योंकि आपको जो टारगेट है उसको ना भूलें। कम काम करना ठीक है, लेकिन उसको समय निकालना पढ़ाई के लिए ज़्यादा से ज़्यादा, और साथ ही हार्ड वर्क तो करना ज़रूरी है, हार्ड वर्क करें और अपना कोई सपना बनाया है उसको पूरा करने के लिए जितना आपको कोशिश करनी चाहिए वो हंड्रेड परसेंट दें उसके लिए, और धैर्य बनाए रखें, संयम बनाए रखें, और सफलता एक दिन मिलनी मिलनी, जैसे मुझे मिली है तो ज़रूर मिलेगी।
अच्छा मैम, जैसे कि बहुत सारे छात्रों का डाउट ये होता है कि हम जब दिल्ली जाएंगे या प्रयागराज जाएंगे, बहुत बड़े बड़े शहरों में जाएंगे तभी हमारी अच्छी पढ़ाई होगी, अच्छी कोचिंग ज्वाइन करेंगे तभी हमारा सिलेक्शन होगा। तो आपने एक मिसाल पेश की है, तो आप उन छात्रों को क्या सजेशन देना चाहेंगे जो अभी घर से ही रहकर अपनी तैयारी करना चाहते हैं? मान लीजिए उनकी फाइनेंशियल स्थिति सही नहीं है जो कि बाहर जाकर इतना खर्चा अफोर्ड कर सके।
तो उसके लिए ये है कि पहले अपनी स्ट्रेटजी बनाएं, अगर आपने इस क्षेत्र में जाना ही है तो स्ट्रेटजी बनाएं। जो भी यूट्यूब बहुत बड़ा अच्छा एक प्लेटफॉर्म है जहाँ से आपको हर चीज़ की जानकारी मिल सकती है, तो वहाँ से जानकारी जुटाएं, सिलेबस देखें अच्छे से, जो भी रिसोर्स हैं उनको लेके तो अपना फिर उसको तैयारी को स्टार्टिंग करें। तो स्टार्टिंग में समस्या आएंगी, सबके साथ समस्याएं होती हैं, जैसे मेरे साथ बहुत समस्याएं थी क्योंकि मेरा बैकग्राउंड साइंस था और मैंने आर्ट में यू टर्न लिया अपना, समस्या मेरे साथ थी, लेकिन मैंने अपने उसको हिम्मत नहीं हारी। तो उसको आप जितना भी आपको सिलेबस है उसको देख के और सोर्स लेके, सोर्स जो भी हो तो उसको अच्छे से फॉलो करें, तो उससे घर बैठ के भी अच्छे से तैयारी हो सकती है।
मैम कुछ लोग, कुछ छात्रों का ये रहता है कि नोट्स वगैरह जो टॉपर्स होते हैं उनका हम नोट्स देख लें, तो क्या मतलब टॉपर्स के नोट्स से पढ़ना ज़रूरी होता है या फिर खुद का नोट्स बनाना ज़रूरी है?
आइडिया लेने के लिए टॉपर्स के नोट्स अच्छे रहते हैं, लेकिन अपना खुद का नोट्स बनाएं। जैसे मैंने क्या किया था इस बार, मैंने अपने पतले पतले नोट्स बनाए अपने, जितने भी कीवर्ड्स होते हैं उनका सिनॉप्सिस बनाई थी मैंने।
तो अपने खुद के नोट्स बनाए, उससे क्या होता है, एक तो कॉन्फिडेंस आता है आपके अंदर, खुद के नोट्स होते हैं और कहते हैं ना अपना हक अपना होता है कि ये मेरा है, मैंने खुद बनाया है। तो खुद बनाएं चीज़ों को, क्योंकि जब आप एक चीज़ को दस जगह से देखें, चार जगह से देखें, तो क्या होता है कि आपको नई नई चीज़ें मिलती हैं। तो खुद का नोट्स बनाएं और उसको बार बार रिवीजन करें अपना, क्योंकि टॉपर का अपना हिसाब से बनाया था भाई, जैसे मेरा नोट्स है, मैंने खुद अपना हिसाब से बनाया, वो किसी को नहीं समझ में आएगा ज़्यादा। अपना खुद नोट्स बनाएं, उसको बार बार रिवीजन करें, तो ये नोट्स अपना बनाना चाहिए उसके लिए।
और मैम कुछ छात्रों को और सजेशन देना चाहेंगी, चाहे मतलब जो भी एस्पिरेंट है उनके लिए कोई सजेशन या मोटिवेशन कुछ?
मोटिवेशन के लिए यही है कि देखिए मैंने भी किया है, जब मैं कर सकती हूँ तो प्रत्येक स्टूडेंट कर सकता है। अगर जिसके अंदर कहते हैं ना कुछ पाने के लिए जुनून हो अंदर से, तो हर प्रत्येक <coughs> स्टूडेंट कर सकता है। और साथ ही पेशेंस ज़रूर रखें, क्योंकि ये जर्नी सच में बहुत लंबी हो भी लंबी भी हो सकती है। जैसे मुझे पाँच बार में मिल गया, मेरे साथ के और भी लोग हैं, उनका प्रीलिम्स नहीं हो पा रहा है, लेकिन वो लगे हुए हैं और उनको भी सफलता ज़रूर मिलेगी। <laughs> तो अपनी चीज़ों को प्रयास करें, उसमें निरंतरता बनाए रखें और विश्वास रखें कि एक दिन सफलता मिलेगी, और जो सफलता मिलेगी उसका जो वो होगा, मज़ा होगा, बिल्कुल अलग होगा। क्योंकि मैंने भी देखा और परिवार वालों में जो खुशी होगी और जो आपके माँ बाप होंगे, माता पिता, टीचर्स होंगे, उनकी जो खुशी होगी उसका अंदाज़ा आप लगा भी नहीं सकते। तो उस चीज़ को सोचें, जब होगा तो क्या होगा। तो उसके लिए जब कठिनाई आती आती हैं, समस्याएं आती हैं, तो हम उनको इग्नोर कर सकते हैं फिर इस आधार पर हम।
Okay, thank you so much ma'am बात करने के लिए, और भविष्य की आपको बहुत सारी शुभकामनाएं।
Thank you.
तो दोस्तों आप लोग को आज का वीडियो कैसा लगा आप लोग एक बार कमेंट करके जरूर बताना है। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।